नमस्कार, Cotton Complex Morning Podcast में आपका स्वागत है, आज 14 दिसंबर शुकरा के सेशन के अगर बात करें तो Cotton के प्राफिट बुगिंग आते विए देखी पौने पर्शन की गिरावट के साथ खपास में हमने गिरावट आते विए देखी जिसंग से हमने देखा कि प्राइजस दो जार असी का लेवल नहीं तोड़ पा रहा था एक प्रॉफिट बुगिंग डियू थी दो जार से लेके दो जार असी का एक दायरा नया बन चुका है जबकि इंटरनेशन मर्केट में हमने देखा है कि आज के सेशन में सब्सक्राइब करना है युएस और चाइना के बीच में चलते हमने देखा कि एग्री की जो वाइन है वह अभी भी कंटिन्यू है जिसमें सोयावीन और कॉटन यह दोनों की वाइन कंटिन्यू चल रही है जो प्राइजस का एक सेंटिमेंट पॉजिटिव लिए मुग करना देखा है जिसके चलते हमने लगता है कि जिस दंसे कुछ बोचारे वेस्टन डिस्टिमेंस की वज़े से राजस्तान गुजरात और महरस्ता में पड़ी है इसका भी एक पॉजिटिव इंपक्ट पुरे ही कॉटन कंप्लेक्स में आता हुआ दिखाई देगा टेक्निकली औ तो हमारे वेबसाइट से आपको मिल जाएंगी कपास में भी 1170 से लेकर 1208 का इंपॉर्टन डेजिस्केंट है 1208 का लेवल तोडने पे 1235 तक का भी लेवल दिखाने है मैं कॉटन से डॉल के हमें लगता है 2150 से 2300 तक के भी लेवल देखने मिल जाएंगे लेकिन एज आफ नौ मार्केट एक सीमी दायरे में ट्रेट कर रहे है एक पुलवेक 2000 तक का लेवल मिलता है उस पुलवेक में हम लेके चलेंगे जो अपस 280 का लेवल तोडने पे ही 250 तक क तो डॉजार अशी का एक इंपॉर्टन का इंपॉर्टन का लेवल है और दो सोडे मॉविंग अवेस का सपोर्ट है यह रिजिमें ही मार्केट मूव करता हुआ दिखाई देगा वहीं आइस कॉटन की अगर बात करें अभी भी तेजी का रुख है 74 सेंट की उपर काउंटर स्ट्रॉंग है एक इंवर्टर हेड़ स्ट्रोडर पैटर्न बना हुआ है जो अभी भी एक्टिव है जो 77-78 पर का भी लेवल दिखा सकता है तो ओवर और कपास कॉटन और कॉटन सी जोई के किनों ही काउंटर में हम तेजी देख पाएंगे अधिक जानकारी के लिए आप ह पिटी कमार्टिक का अब्रेट लाते रहेंगे धन्यवाद